ऑल राइट फ्रेंड, उम्मीद है आप लोग बेहतरीन होंगे। आज मैं आपके साथ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सप्लीमेंट के बारे में बात करने जा रहा हूँ, जिसको कि हम लोग बोलते हैं creatine. ये हमारी बॉडी के लिए, अगर हम लोग बॉडी बिल्डिंग कर रहे हैं तो इस कंडीशन में हमारी बॉडी के लिए ये सप्लीमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। लेकिन इस सप्लीमेंट को लेके मार्केट में बहुत सारे Myth भी हैं, बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन भी है। जो लोग अभी बिगिनर्स हैं, बॉडी बिल्डिंग कर रहे हैं या फिर जिन्होंने जिम जाना स्टार्ट किया है, इस सप्लीमेंट को लेके उनके अंदर बहुत सारा कन्फ्यूजन भी है। तो आज मैं इसी के बारे में फुल डिटेल के बारे में बात करूंगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इस सप्लीमेंट का नाम है creatine, और creatine सप्लीमेंट काफ़ी ज़्यादा यूज किया जाता है बॉडी बिल्डिंग में। और सबसे मेन चीज़ है कि ये एक नेचुरल सप्लीमेंट है, ये कोई एनाबॉलिक नहीं है, कोई ऐसा नहीं कि जो आपकी बॉडी पे जाके रिएक्शन करेगा या फिर नुकसान करेगा। और आज मैं आप लोगों के सामने इसी के बारे में बात करने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले creatine की अगर मैं बात करूँ तो जो लोग नॉन वेजिटेरियन हैं, सबसे ज़्यादा ये पाया जाता है नॉन वेजिटेरियन फूड में, जैसे फ़िश हो गया, एग हो गया, आपका चिकन हो गया, मीट हो गया, इन सारे प्रोडक्ट में थोड़ा ज़्यादा पाया जाता है। और वेजिटेरियन जो फूड है उनमें ये कम पाया जाता है। इसलिए जो लोग वेजिटेरियन होते हैं और बॉडी बिल्डिंग करते हैं उनको इस प्रोडक्ट की थोड़ा सा ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। लेकिन नॉन वेजिटेरियन की भी अगर मैं बात करूँ तो ये उतनी मात्रा में अपनी बॉडी में नहीं पाया जाता जितना कि अपने को चाहिए। अप्रॉक्स अगर मैं बात करूं तो अगर मैं दिन में आधा किलो से ज़्यादा मीट खा रहा हूं तब मुझे सफिशिएंट creatine मिलेगा जो मेरी बॉडी को चाहिए। अदरवाइज मुझे सप्लीमेंट के माध्यम से उस creatine की आवश्यकता को पूरा करना पड़ेगा। creatine हमारी बॉडी में जाके करता क्या है, सबसे मेन चीज़ इसको समझ लेना चाहिए। creatine जब भी हम लेते हैं तो ये हमारी बॉडी में जाता है और ये हमारी बॉडी के एटीपी को इम्प्रूव करता है। यानी एटीपी मीन्स हमारी बॉडी में जो एनर्जी बनती है वो एटीपी के माध्यम से बनती है। जितना एटीपी होगा उसका जो मॉलिक्यूल होता है वो टूट के जाता है, तब वो एनर्जी में कन्वर्ट होता है। तो ये हमारे एटीपी के लेवल को हाई करता है, जिससे कि हमारे शरीर में एनर्जी बनती है। ये creatine हमारे शरीर में पहले से मौजूद होता है और अगर हम इसको ऊपर से सप्लीमेंट के रूप में लेना शुरू करते हैं, ये जाके पहले स्टोर होगा। अच्छा, बहुत सारे लोगों को ये कन्फ्यूजन रहता है कि जी मैं प्री वर्कआउट में creatine लूँगा और creatine लेने के बाद मैं जाऊंगा और वहाँ पे एकदम से मैं बली बन जाऊंगा और मैं ज़्यादा रेप करने लगूंगा, ज़्यादा वेट उठा लूँगा। तो ऐसा नहीं है। बॉडी पे सबसे पहले मैंने आपको बताया कि एटीपी बढ़ाता है, एटीपी बढ़ाता है तो एनर्जी बनती है। तो एनर्जी इस तरीके से बनती है कि अगर आप किसी वेट के साथ दस रेप कर रहे हैं, अप्रॉक्स मैं मान लेता हूँ आप बारबल बेंच प्रेस कर रहे हैं, आप फोर्टी के जी वेट अप्रॉक्स ले जा रहे हैं और दस रेप आप कर पा रहे हैं। तो अगर आप creatine सप्लीमेंट को यूज कर रहे हैं, आपकी बॉडी में सफिशिएंट creatine है, तो वहाँ पे आप दस की जगह ग्यारह रेप, बारह रेप, तेरह रेप इतना कर पाएंगे। और अगर आप ज़्यादा रेप करेंगे तो आपकी मसल ज़्यादा ब्रेक डाउन होगी और अच्छे से ग्रो करेगी। तो ये होता है creatine का प्रोसेस। बहुत सारी रिसर्च हुई है, उसमें ये बात साबित की गई है। अभी मैं रिसर्च के एक लिंक में नीचे डाल दूंगा, उसका आप वहां पे जाके चेक कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों को मानना है कि creatine से बहुत सारी डिसीज़ हो जाती है, किडनी इशू हो जाता है, सर पे हेडेक होता है। तो दोस्त ऐसा कुछ नहीं है, किसी भी रिसर्च में ऐसी creatine के बारे में कोई भी बात नहीं पाई गई है। एकदम सेफ सप्लीमेंट है, नेचुरल सप्लीमेंट है। अगर आप इसको यूज करना चाहते हैं तो ईजिली यूज कर सकते हैं, आपको कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। बहुत सारे लोगों को ये क्वेश्चन रहता है कि सर क्या मैं creatine अभी ले रहा हूँ तो मेरी बॉडी या फिर मेरी मसल ग्रो करेगी, और जब मैं उसको लेना बंद कर दूंगा, कम कर दूंगा, तो क्या मेरी मसल फिर से वापस स्लो हो जाएगी या फिर उसी पोजीशन पे आ जाएगी जिस पोजीशन पे वो पहले थी। आप इस चीज़ को समझ लीजिए वो वर्क कैसे करता है। तो क्रिएटिन जब आप लेते हैं, हमारी जो बॉडी है वो सेवेंटी परसेंट पानी से बनी हुई है, तो हमारी मसल्स पे क्या करता है, वाटर जो रिटेंशन होता है उसको होल्ड कर देता है, जिससे हमारी मसल की ग्रोथ अच्छी होने लगती है और हमें जब एनर्जी मिलती है, हमारी मसल ब्रेक डाउन होती है, दोबारा से रिपेयर होती है, तो और अच्छे से रिकवर होके बड़ी हो जाती है। तो अगर आप क्रिएटिन लेना बंद कर देते हैं तो आपकी मसल वापस डाउन नहीं होगी बिल्कुल भी। लेकिन क्या होगा कि कुछ महीने, एक डेढ़ महीने बाद आपके शरीर पे जब क्रिएटिन का लेवल वापस लो हो जाएगा, अगर आज से आपने क्रिएटिन सप्लीमेंट लेना बंद कर दिया है, अगर वो आपका क्रिएटिन लेवल लो होगा तो आपके अंदर जो एनर्जी पहले से जो ज़्यादा बन रही थी वो अब कम बनेगी, तो आपके अंदर एनर्जी लेवल थोड़ा सा कम रहेगा और बाकी आपकी मसल जैसे है उसी कंडीशन पर रहेगी, आपकी मसल पर कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। अगर आप क्रिएटिन ले रहे हैं तो लेते रहिए, अगर आप छोड़ते हैं तो बीच में कोई दिक्कत हो तो छोड़ सकते हैं, अदरवाइज कुछ नहीं। और दूसरी चीज़, जिनको अगर कोई पहले से प्रॉब्लम है, हेडेक है, किडनी प्रॉब्लम या फिर लीवर प्रॉब्लम है, तो वो लोग अपने डाइटिशियन से, डॉक्टर से सलाह ले लें, उसके बाद इस सप्लीमेंट का यूज करें। तो इसको लेने के दो तरीके होते हैं। सबसे पहले एक तरीका यूज में आता था लोडिंग, और एक है अनलोडिंग। लोडिंग में क्या करते, वो बीस ग्राम क्रिएटिन पहले लोग अपनी बॉडी पे लोड करते थे और वो क्रिएटिन एक बार में ही नहीं लेते थे, वो उसकी तीन चार डोज डिवाइड करते थे, यानी चार ग्राम पाँच ग्राम ऐसे करके वो चार पाँच शिफ्ट में लेते थे। और इसके बाद ये चलता था लगातार एक सप्ताह तक। लोग क्या करते थे, तीन से चार ग्राम पाँच ग्राम डेली लेना शुरू करते थे। तो ये तरीका आपके लिए उतना हेल्पफुल नहीं है। आप चाहें तो सिंपल तरीके से ले सकते हैं क्रिएटिन को, यानी कि अप्रॉक्स अगर आपका वेट 60 टू 80 केजी के आसपास, 80 केजी तक है, तो आप दो से तीन ग्राम इसको यूज करिए। अगर आप इसको स्टार्टिंग में यूज कर रहे हैं तो अप्रॉक्स आप इसको एक से डेढ़ ग्राम दो ग्राम से शुरू करिए, एक सप्ताह बाद आप तीन ग्राम यूज करिए। अगर आपका वेट एट्टी से ज़्यादा है तो आप वहाँ पर पाँच ग्राम तक जा सकते हैं, अदरवाइज आप पाँच ग्राम से ज़्यादा डोज आपको बिल्कुल भी नहीं लेनी है। अब मैं बात करता हूँ कि क्रिएटिन लेने का सही टाइम क्या है। तो बहुत सारे लोगों को कहना होता है कि क्रिएटिन में प्री वर्कआउट लूँगा तो मेरी बॉडी पे ज़्यादा इम्प्रूव होगा, बॉडी ज़्यादा इम्प्रूव होगी, अच्छे से काम करेगा। तो क्रिएटिन को लेने का, प्री वर्कआउट लेने का कोई लॉजिक नहीं है, क्योंकि क्रिएटिन कोई ऐसा सप्लीमेंट तो है नहीं कि जो आपकी बॉडी में एनर्जी जाके अचानक से बूस्ट कर देगा। ये इस तरीके से काम करता है कि ये आपकी बॉडी में जाएगा, स्टोर होगा, और जो पहले से स्टोर क्रिएटिन है वो जब आपको एनर्जी की ज़रूरत होगी तो बॉडी उस स्टोर क्रिएटिन को यूज करेगी। ये जो आपने आपने लिया है उससे आपकी एनर्जी बूस्ट नहीं हो जाएगी। तो आप कोशिश करिए, या फिर आप जब भी ले सकते हैं। मैं अगर अपनी बात करूं तो मैं क्रिएटिन लेता हूं वर्कआउट के बाद। अपना जो प्रोटीन वर्कआउट के बाद जो भी मेरा पोस्ट वर्कआउट मील होता है, प्रोटीन होता है, एग्स होता है, जो भी मैं उसी के साथ मैं ले लेता हूँ। अगर आप फ्लेवर्ड ले रहे हैं तो आप पानी के साथ पी सकते हैं, अगर आप अनफ्लेवर्ड क्रिएटिन ले रहे हैं तो आप कॉफ़ी के साथ भी पी सकते हैं, या फिर जिस तरीके से आप लेना चाहें, कोई इसको लेने में दिक्कत नहीं होती। मैं अभी आपको दिखा देता हूँ।
ये भी Abbzorb का मेरे पास है creatine, और ये creatine monohydrate है। बाज़ार में इसके बहुत सारे फॉर्म आते हैं। देखिए creatine monohydrate, इससे पहले मैंने मसल विलेज का मंगाया था ये creatine, ये आपको दिख रहा होगा ये भी creatine monohydrate ही है। तो ये पहले मंगाया था, थोड़ा सा कॉस्टली था, आप दे सकते हैं आपके बजट में जो भी फिट होता है। तो इसके बाद मैंने ये मंगाया और एक डिब्बा मैं यूज कर सकता हूँ, कर चुका हूँ, और उससे पहले भी मैंने काफ़ी यूज किया है। तो ये इस तरीके से दिखता है वाइट फॉर्म में पूरा एकदम, आप इसको समझ सकते हैं जैसे चीनी होती है पिसी हुई, पूरा वैसा रहता है। और ये स्कूप तीन ग्राम का ही दिया है कंपनी ने, ये लेवल स्कूप है, हिके पे हिके पे स्कूप नहीं, यानी कि इसको मैं बराबर ये फिल करता हूँ ऐसे, इसको पूरा ऐसे फिल कर लूँगा तो ये ज़्यादा हो जाएगा। तो इस तरीके से आप इसको ले सकते हैं। कुछ लोगों को मानना होता है इसको कार्ब्स के साथ लेना चाहिए, तो ऐसा कुछ नहीं है। जो भी आपको टाइम सही लगे आप कोशिश करिए उसको पोस्ट वर्कआउट लीजिए और इसको रेगुलर लेते रहिए। जिस दिन आप अगर नॉन वेजिटेरियन है, आप मीट खाते हैं, फिश खाते हैं, अंडा खाते हैं, ज़्यादा मात्रा में खा लेते हैं, तो उस दिन आप इसको मत लीजिए। और सबसे खास चीज़ है, जब भी आप creatine लेते हैं तो आपको अपना वाटर इंटेक हाई रखना होगा। creatine जो होता है हमारी मसल्स में वाटर को होल्ड कर देता है, जिससे कि हमारी मसल थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग हो जाती है। तो आप जब भी creatine ले रहे हैं अपना वाटर इंटेक थोड़ा सा हाई रखिए, आप ध्यान रखिए आप जो पहले से पानी पी रहे हैं उसमें से एक डेढ़ लीटर आप इसको ज़्यादा पीजिए, यानी अप्रॉक्स आप चार से पाँच लीटर पानी दिन में पी सकते हैं। और जिम के पहले आपको इसलिए भी नहीं लेना है क्योंकि जब भी आप वर्कआउट करते हैं तो उस टाइम पे हमारा पसीना बाहर निकलता है, बोलते हैं creatine हमारी मसल में भी वाटर होल्ड कर देता है, जिसकी वजह से हमें थोड़ा सा डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम हो सकती है। इसलिए कोशिश करिए कि आप इस creatine आप वर्कआउट के बाद ही लीजिए, आपके लिए बहुत ही बेस्ट रहेगा। और अगर creatine को लेकर आपके दिमाग में और भी कोई Myth है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर करूँगा। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।